Article 370 के एब्रोगेशन के बाद जिस प्रकार से पंचायती राज एक्ट में संशोधन करके डीडीसी डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के चुनाव हो रहे हैं और वो पहली बार हो रहे हैं, ये अपने आप में नरेंद्र मोदी जी का जो सपना है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, उसके माध्यम से किस प्रकार डेवलपमेंट और विकास जड़ों तक पहुंच सके और खास करके उस Jammu Kashmir में जहां कई वर्षों तक अनुच्छेद 370 के कारण डेवलपमेंट नहीं पहुंच पाया था, कुछ वर्गों के साथ एक तरह से अलगाववाद का रुख अपनाया गया था, चाहे वो दलित हो चाहे वो महिला हो, तो वहां डेवलपमेंट कैसे पहुंचे, डीडीसी के चुनाव हो रहे हैं। और हमने यह भी देखा कि जहां भारतीय जनता पार्टी डीडीसी का चुनाव लड़ रही है, वहीं people alliance for Gupkar declaration, ये जो गुपकर डिक्लेरेशन का एक अलायंस है, वह भी चुनाव लड़ रहा है। कल Congress पार्टी के Jammu Kashmir के अध्यक्ष गुलाम अहमद मीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये जानकारी दी कि जो 10 पार्टी ये Gupkar Alliance में हैं और मिलकर चुनाव लड़ेंगे डीडीसी के, उसमें Congress पार्टी भी शामिल है। ये जो Gupkar Alliance है उसमें Congress पार्टी भी शामिल है और Congress पार्टी का एक ही एजेंडा है अब इस अलायंस में, और वह एजेंडा है अनुच्छेद 370 को वापस लाना।
अब देखो
बंधुगण, आपको जानकर आश्चर्य होगा, कल Congress पार्टी के अध्यक्ष, Jammu Kashmir के अध्यक्ष सोनिया जी और राहुल जी के कहने पर जिस प्रकार फारूक अब्दुल्ला जी से मिले और जो स्टेटमेंट जारी किया गया, उसमें एक लाइन लिखा गया है, मैं पढ़ता हूं, to defeat those who have been forcefully implementing the laws in union territory.
केबल चेंज कर दी मैंने। अब सही है ना? cable खराब है।
कि ये जो Gupkar Alliance है उसका मुख्य उद्देश्य है कि जो लोग बाध्यतम फोर्सफुली Jammu Kashmir में कानून को थोप रहे हैं, उन शक्तियों को हराना है।
केबल खराब है, उसी को अंदर लगा उसी केबल को। ठीक ठीक है।
मैं सोनिया जी से और राहुल जी से पूछना चाहता हूं, क्या मतलब है इस वक्तव्य का? फोर्सफुली इंप्लीमेंटिंग किसके कानून है? ये कोई चाइना के तो कानून नहीं है, ये कोई Pakistan के तो कानून नहीं है, यह कानून किसका है? यह कानून हिंदुस्तान का है। कौन बनाता है यह कानून? हिंदुस्तान की जनता की प्रतिनिधि इन कानूनों को हिंदुस्तान के सर्वोच्च मंदिर जो डेमोक्रेसी का है, लोकतंत्र का सबसे बड़ा मंदिर जो है, पार्लियामेंट में बैठ करके विचार विमर्श करके लोकतांत्रिक तरीके से यह कानून बनाती है। फिर आप कह रहे हैं कि हम फोर्सफुली इंप्लीमेंट कर रहे हैं और आप उन लोगों को हराना चाहते हैं जो लोग हिंदुस्तान का कानून हिंदुस्तान के मिट्टी में इंप्लीमेंट करना चाहते हैं। यह बहुत ही धिक्कार का विषय है। मैं Rahul Gandhi जी से और सोनिया गांधी जी से पूछना चाहता हूं, आप आज Gupkar Alliance में हैं, इन, इस अलायंस में एक पार्टी कह रही है कि हम चीन के साथ मिलकर के Article 370 वापस लाएंगे। आपको याद होगा फारूक अब्दुल्ला क्या कह रहे हैं। फारूक अब्दुल्ला कह रहे हैं हम चीन के साथ मिलकर Article 370 वापस लेकर आएंगे। और वहीं एक और पार्टी है इस Gupkar Alliance में, जहां पर महबूबा मुफ्ती कह रही हैं कि मैं तिरंगा नहीं उठाऊंगी और तिरंगा उठाने नहीं दूंगी। एक चीन के साथ मिलना चाहता है, एक तिरंगा नहीं उठाना चाहता है। और चिदम्बरम जी उसी समय सिंक्रोनाइज करके, ठीक उसी समय जिस प्रकार इस प्रकार के बयान एनसी और पीडीपी द्वारा दिए जा रहे थे, Congress पार्टी ने ठीक उसी समय चिदम्बरम जी के माध्यम से ट्वीट किया था कि अनुच्छेद 370 हटाना यह बहुत ही अनुचित है और हम अनुच्छेद 370 की वापसी चाहते हैं, हम वापस लाएंगे। Just connect the dots my friend. जिस दिन अनुच्छेद 370 पे डिबेट और डिस्कशन पार्लियामेंट में हुआ था, Congress पार्टी, आप याद करिए वो दृश्य, सोनिया गांधी जी इशारा करती हैं और तुरंत अधीर रंजन चौधरी खड़े हो जाते हैं और अमित शाह पर हमलावर होकर कहते हैं कि आप अनुच्छेद 370 पर हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में कैसे डिस्कशन कर सकते हैं, ये तो बायलैटरल मसला है, बिना Pakistan के अनुमति के हिंदुस्तान के पार्लियामेंट में ये डिस्कशन कैसे हो सकता है। ये सारी चीजें, if you connect the dots you find that right from the day one till today everything stands connected, ये सब जुड़े हुए हैं। उस समय अनुच्छेद 370 पे डिस्कशन नहीं कराने की इच्छा, Article 370 ना हटे, बाद में कोई तिरंगा ना उठाए, चीन की सहायता से किस प्रकार अनुच्छेद 370 वापस आए, ये गुपकर है या गुप्तचर है? मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं। ये कौन सा अलायंस है? ये जो गुप्तचर अलायंस है, ये गुप्तचर अलायंस क्या चाहती है? ये गुप्तचर अलायंस वही चाहती है जो Pakistan चाहता है। ये गुप्तचर अलायंस वही चाहती है जो हिंदुस्तान के दुश्मन देश चाहते हैं। Pakistan ने हर फोरम में जाकर Article 370 के एब्रोगेशन को लेकर अपनी आवाज को बुलंद किया। Pakistan हर जगह कह रही है कि अनुच्छेद 370 हटना अच्छी बात नहीं है और अनुच्छेद 370 वापस आना चाहिए। वो संयुक्त राष्ट्र तक चली गई है। और ये जो गुप्तचर अलायंस है, ये गुप्तचर अलायंस भी वही कह रही है और उसमें राहुल जी और सोनिया जी सम्मिलित हैं। आज मैं एक बात यहां सोनिया गांधी जी से और Rahul Gandhi जी से पूछना चाहता हूं, चूंकि आप इस अलायंस में हैं, जो कहा गया एनसी द्वारा कि चीन के साथ मिलकर अनुच्छेद 370 वापस लाएंगे, जो कहा गया पीडीपी द्वारा कि हम तिरंगे को हाथ नहीं लगाएंगे और किसी को हाथ लगाने नहीं देंगे, आप इसके पीछे हैं या नहीं हैं? आप इनको रिजेक्ट करते हैं या इनको सपोर्ट करते हैं? आप इन वाक्यों।
के साथ खड़े हैं या इन वाक्यों के विरोध में खड़े हैं? मैं तो बिल्कुल सच कहता हूं आज, और BJP बिल्कुल एक्सपोज करना चाहती है, इन सब की साठगांठ है और राहुल और सोनिया जी के साठगांठ से ही, चाहे वो पीडीपी हो चाहे फारूक जी हो, इन्होंने इस प्रकार के बयान दिए हैं। मगर कपिल सिब्बल क्या, ये तो पांच दिन राहुल जी को देखने के बाद, मात्र चार पांच दिन देखने के बाद ओबामा जी को सत्य मालूम पड़ गया कि ये नर्वस एंड अनफॉर्म्ड लीडर हैं, इनसे ना हो पाएगा। जो दूर सात समुंदर पार ओबामा जी को मालूम पड़ गया, ये सातों दिन हफ्ते में जिसके साथ रहते हैं उनको मालूम नहीं है। Congress के सारे लोग जानते हैं जी कि ये नर्वस और अनफॉर्म्ड है, मगर कब तक, आप बताइए कब तक सौ टन का पत्थर दिल पे रख के ये सब चुप बैठेंगे? धीरे धीरे ये जो सौ टन का पत्थर अपने दिल के ऊपर रख के Congress के नेता गुणगान कर रहे थे गांधी परिवार और परिवारवाद का, अब धीरे धीरे वो पत्थर उनको ही सफोकेट कर रहा है।